ओके सर, तो काफ़ी दिनों बाद, लगभग एक महीने बाद वीडियो बना रहा हूँ मैं, वो थोड़ा इधर उधर निकल जाता हूँ, माफ़ कर देना। खैर बात करते हैं the most awaited movie के बारे में, जो अभी बहुत ही रिसेंट में रिलीज हुई है, DC की the suicide squad. आप सोच रहे होंगे कि इस नाम की मूवी तो एक बार पहले भी अपन देख चुके हैं, तो हाँ 2016 में रिलीज हुई थी suicide squad, बट ये न्यू वाली मूवी उसका सीक्वल नहीं है। इन दोनों मूवीज में सिर्फ दा का ही डिफरेंस नहीं है, बल्कि दोनों मूवीज ही एकदम डिफरेंट है। पहली वाली एकदम पिट गई थी, तो DC वालों ने सोचा अगेन ट्राई करते हैं, डायरेक्टर बदल के देखते हैं। तो अब इस चीज़ का फायदा ये हुआ कि अब जाके मूवी बनी है दमदार, बोले तो कतई जहर। कास्ट भी अच्छी है, एक्टिंग भी अच्छी है और स्टोरी भी काफ़ी अच्छी है। और आर रेटेड को तो मतलब नो बॉल की तरह यूज़ किया गया, पूरा फायदा उठाया डायरेक्टर ने आर रेटेड का। सो, आज मैं इस मूवी के बारे में डिटेल में बात करने जा रहा हूँ, और अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आ रहे हो तो जानता हूँ मैं बिना बताए थोड़ा इधर उधर निकल जाता हूँ, बट सब्सक्राइब कर देना। So let's start and you all just have to sit down, keep calm and listen to me. So movie का प्लॉट बेसिकली 2016 वाली suicide squad वाला ही है, बस न्यू डायरेक्टर james Gunn, इन्होंने इसमें अपना थोड़ा दिमाग लगा दिया। बेसिकली होता यह है कि कुछ सुपर पावर्स वाले ईविल विलेंस होते हैं, उनको इकट्ठा करके एक टीम बना दी जाती है और उनकी बिना मर्जी के उनसे मिशंस करवाए जाते हैं। इन्हीं को बोलते हैं the suicide squad. तो मूवी के स्टार्ट में अपने को कैरेक्टर्स दिखाए जाते हैं, एक्चुअली ढेर सारे कैरेक्टर्स दिखाए जाते हैं। इसमें सेवेंट होता है, ये कुछ भी कहीं भी फेंकता है, मसा निशाने पर जाके लगता है। कैप्टन बूमरैंग, ये पहली वाली मूवी में भी था, सबको बूमरैंग फेंक के मारता है। ब्लैक गॉड, इसके नाम पे मत जाना, बहुत बेकार कैरेक्टर था ये, सबसे पहले मरा था। टीडी के पावर्स के नाम पे मजाक, एंड जेवलिन भाला फेंक के मारने वाला बंदा, एंड मंगोला, ये एक एलियन होती है। और लास्ट में सबकी प्यारी दुलारी Harley Quinn, और एक वेयरवुल्फ भी होता है वीजल, और साथ में इन सबको कमांड करने के लिए एक बंदा और होता है the colonel Rick Flag. तो ये सारे कैरेक्टर्स होते हैं, इनको बोला गया है Task Force X. और सबके बारे में बताने का सच में कोई फ़ायदा नहीं था, क्योंकि मूवी के स्टार्ट के पाँच मिनट के अंदर ही लगभग सब मर जाते हैं। तो होता यह है कि इन सबको एक मिशन पे भेजा जाता है। Corto Maltese नेम की एक जगह होती है, एक आइलैंड होता है। यहाँ पर योतनहाइम नेम की एक साइंटिफिक लैब वाली बिल्डिंग होती है। इनका मिशन होता है बिल्डिंग के अंदर जाके उसमें जो भी कारनामे हो रहे हैं सब डिस्ट्रॉय कर देना। बट उस जगह पहुंचते ही Corto Maltese की मिलिट्री इन पे हमला कर देती है और सबके सब बुरी मौत मारे जाते हैं, बहुत बुरी। बस Rick Flag और Harley Quinn बच जाते हैं और साथ में जेवलिन का भाला भी लकली सर्वाइव कर जाता है। लेकिन रियलिटी में ये जो पूरी टीम थी Task Force X, ये एक्चुअली में एक Team 1 थी और इनको यहाँ सिर्फ एक डिस्ट्रैक्शन के लिए भेजा गया था। Team 2 में एक अलग टीम होती है ऑब्वियसली, और उसमें और कैरेक्टर्स होते हैं। उनको छुप के अदर साइड से Corto Maltese की जगह में भेजा गया था ताकि मिलिट्री वाले इस Team 1 पे लगे रहें और पीठ पीछे से Team 2 अंदर घुस जाए। अब Team 2 के बारे में थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। तो इसमें Bloodsport होता है, एक असैसिन, उसको कुछ भी मिल जाए सबको ठोक ठाक के बराबर कर देता है, और यही Team 2 का लीडर भी होता है। इसको इस मिशन पे बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं था, बट इसकी बॉस अमेंडा वॉलर ये इतनी बड़ी वाली होती है कि इससे इनडायरेक्टली इसकी बेटी को मारने के लिए धमकी देती है, जिस वजह से Bloodsport को इस मिशन के लिए राजी होना पड़ता है। सेकंड होता है Christopher Smith, also known as Peacemaker. वैसे तो दुनिया में ये किसी को दिखता नहीं क्योंकि you can't see him, but movie में बहुत दिखाया है। इवन अमूल माचो का एड भी दिया इसने।
<laughs> इसके भी नेम पे मत जाना पीस मेकर, ये पीस तो बिल्कुल नहीं फैलाता। खैर नेक्स्ट होती है क्लियोकाजो और रेड कैचर टू। इसके पास पावर्स होती है कि ये चूहों को कंट्रोल कर सकती है, और ये रेड कैचर टू इसलिए है क्योंकि रेड कैचर वन इसका पापा था, उसी ने इसको सिखाया था कैसे कंट्रोल करते हैं रेड्स को एक डिवाइस का यूज करके। और इसमें होता है Abner Krill, also known as polka dot man. ये सबको पोल्का डॉट्स फेंक के मारता है और साथ में इसको हर जगह अपनी माँ दिखती है, शायद इसकी फेवरेट गाली भी होगी माँ की बीप। और लास्ट में होता है ननू आए और किंग शार्क, सबका फेवरेट कैरेक्टर। इसको खाना बहुत पसंद है, फिर चाहे वो उसके दोस्त ही क्यों ना हो। <laughs> खैर ये थी पूरी टीम टू, और ये भी फिर अपने मिशन पे निकलती हैं, बट रास्ते पे इनको Team 1 का बंदा कर्नल फ्लैग ये मिल जाता है। याद होगा तो ये सर्वाइव कर गया था ये और harley quinn, तो इसको एक अदर ग्रुप ने रेस्क्यू कर लिया था, एक तरीके से इसकी जान बचा ली थी। बट जिन्होंने इसकी जान बचाई थी उनके सभी साथियों की जान अनजाने में ये टीम टू वाले लोग कर देते हैं। शाबाश। और harley quinn भी जिंदा थी तो उसको ले गए थे प्रेसिडेंट जनरल सिल्वियो लूना के पास। कैसे कैसे नाम रखते हैं लोग। तो अब बात करते हैं इस योतनहाइम के Main Mission के बारे में। तो हुआ ये था कि वर्ल्ड वॉर टू के बाद नाजीज ने इस योटनहाइम फैसिलिटी को बनाया था, लेकिन फिर इसके बाद हेरेरा फैमिली आई और इन्होंने इस जगह पर और कोल्तो माल्टीज पे अपना राज किया बहुत टाइम तक। लेकिन एक तरीके से ये कोर्टो माल्टीज यूएस गवर्नमेंट के अंदर आते थे, इनका कुछ कांड हुआ था, मतलब उनको यूएस गवर्नमेंट के रूल्स फॉलो करने पड़ते थे मजबूरी में। नौ अब कुछ टाइम बाद यूएस वालों को स्पेस पे एक एलियन मिला था स्टारो, और वो लोग इसको अर्थ पे ले आए थे। पहले तो ये बहुत छोटा था, एक नॉर्मल ह्यूमन के साइज से भी छोटा था, बट फिर इसके अंदर से छोटे छोटे इसके बच्चे टाइप निकलने लगे जो इंसानों के फेस पे जाके चिपक जाते थे और वो फीड करते थे ह्यूमन के कॉन्शियसनेस पे, मतलब फिर वो ह्यूमन एक तरीके से पूरा मर जाता था और उस पर स्टारो का कंट्रोल होता था। ये कैरेक्टर पूरा कॉमिक्स से उठाया गया है, बट कॉमिक्स में बैटमैन ने इसके अगेंस्ट लड़ाई लड़ी थी और जीता भी था। खैर प्रॉब्लम ये भी होती है कि स्टारो जितने भी ह्यूमंस को कंट्रोल करता है, मतलब उनके फेस पे अपने बच्चे छोड़ देता है, तो ये उतना ही पावरफुल होता जाता है और साइज में बड़ा होता जाता है। तो अब ये पूरा सीक्रेट प्रोजेक्ट होता है योतनहाइम में, इसको बोलते हैं Project Starfish. तो अब यूएस वालों ने तीस सालों से स्टारो को योतनहाइम की साइंस लैब में रखा होता है और एक बंदा होता है, इसको बोलते हैं doctor Graves, also known as the Thinker. ये तीस सालों से अपनी रिसर्च कर रहा होता है इस स्टारो पे। तो अब यहाँ पर एक गंदा खेल खेला होता है यूएस गवर्नमेंट ने कि स्टारो स्पेस में जिनको मिला था वो एक्चुअली में यूएस के एस्ट्रोनॉट ही थे और यूएस गवर्नमेंट ही इस स्टारो एलियन पे एक्सपेरिमेंट करना चाहते थे, लेकिन ये एक दूसरी दुनिया का प्राणी होता है और साथ में काफी डेंजरस भी होता है, लोग मर रहे होते हैं इसकी वजह से। तो यूएस वाले इस प्रोजेक्ट को अपने इलाके में कंटिन्यू नहीं कर सकते थे क्योंकि ये एक डेंजरस और इलीगल एक्सपेरिमेंट था। सो इस वजह से गवर्नमेंट ने डील करी होती है कोर्टो माल्टीज की गवर्नमेंट से कि ये इस आइलैंड के नॉर्मल लोगों को यूज़ करेंगे स्टारो पे एक्सपेरिमेंट करने के लिए और उसको एक परफेक्ट वेपन बनाएंगे। इसीलिए याद होगा आइलैंड में जिन लोगों ने फ्लैग को बचाया था तो वो ग्रुप इसी चीज़ के अगेंस्ट था कि स्टारो पे एक्सपेरिमेंट के लिए नॉर्मल लोगों की मुफ्त में जान जारी होती है। और हेरेरास फैमिली अपने एनिमीज को इस स्टारो के पास ले जाते थे, जिस वजह से वो तो मर जाते थे बट स्टारो साइज में बड़ा हो जाता था। और पूरे तीस सालों से ऐसे ही ह्यूमंस को स्टारो को दान में दे रहे होते हैं लोग। तो अब इससे अंदाजा लगा सकते हो कि स्टारो कितना साइज में बड़ा हो चुका होगा, इसीलिए उसको बोलते हैं स्टारो the conqueror. और सब कुछ यूएस गवर्नमेंट के प्लान के हिसाब से चल रहा था, उनके लिए एक वेपन तैयार हो रहा था साइड में। बट फिर कोल्टो माल्टीज के मिलिट्री लीडर्स, जिसमें प्रेसिडेंट लूना और मेयर वगैरह सब थे, इन्होंने हर जगह दंगा मचा दिया था और हरेरा फैमिली के एक एक बंदे को मार के कोर्टो माल्टीज पे अपना राज जमा लिया था। तो अब इस वजह से यूएस गवर्नमेंट को टेंशन हो गई थी क्योंकि अब उनका कंट्रोल कोर्टो माल्टीज के ऊपर से हट चुका था क्योंकि वहाँ एक न्यू गवर्नमेंट आ गई थी। तो अब इनका स्टारो वेपन इन्हीं के खिलाफ इस्तेमाल किया जा सकता था। तो इस वजह से यूएस वालों ने पूरी Task Force X टीम बना के भेजी थी, इनको इस प्रोजेक्ट को बंद करने के लिए भेजा गया था। बैक टू the story, तो अब Team 2 को दिखाते हैं और सबसे पहले तो ये लोग पूरा प्लान करते हैं और उसी थिंकर को किडनैप करने के लिए जाते हैं। और इस साइड harley quinn इसको प्रेसिडेंट सिल्वियो अपने यहाँ ले आता है। सिल्वियो उस पूरी जगह का प्रेसिडेंट होता है, समझ गए होगे। और ये दोनों एक पूरा रोमांटिक दिन बिताते हैं और लास्ट में सिल्वियो हार्ली को शादी के लिए भी प्रपोज करता है। बट इससे पहले की बात आगे बढ़ती हार्ली इसको गोली मार देती है। ब्रो वो harley quinn है, तुमने बंदी ही गलत चुनी थी। हार्ली ने ऐसा इसलिए किया होता है क्योंकि उसका ऑलरेडी हार्ट ब्रेक हो चुका होता है। याद होगा जोकर भैया ने इसका दिल तोड़ा था और फिर उसने अपने आप से प्रॉमिस किया था कि अगर उसको अपने न्यू बॉयफ्रेंड पर जरा सा भी डाउट होगा कि वो सही बंदा है कि नहीं तो वो उसका मर्डर कर देगी। और इसके अलावा वो harley quinn है, उसको किसी का मर्डर करने के लिए कोई रीजन की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि क्रेजी नहीं है वो साइको है। खैर इस कांड की वजह से हार्ली धर ली जाती है और काफ़ी टॉर्चर करी जाती है। और इस साइड ये सब लोग थिंकर को किडनैप करके अपने साथ ले आते हैं। बट अब मिशन पे आगे बढ़ने से पहले फ्लैग का कहना होता है कि इनको हार्ली को भी रेस्क्यू कर लेना चाहिए और उसको अपने साथ मिशन पे कंटिन्यू करना चाहिए। तो इस वजह से पहले ये सब लोग फुल प्लान बनाते हैं और हार्ली को रेस्क्यू करने के लिए जाते हैं। बट हार्ली पहले ही सबको पेल पाल के बराबर कर चुकी होती है, अकेले ही वो भी। और ये वाला फाइटिंग एनिमेशन बहुत तगड़ा था, इवन बाहर आने के बाद भी अंदर फ्लावर्स दिख रहे थे। सो now अब सब रीयूनाइट होते हैं और अब अपने फाइनल मिशन पे बढ़ते हैं, जो कि वही होता है कि ओटनहाइम की साइंस लैब के अंदर जाके सब कुछ डिस्ट्रॉय करना। सो ये थिंकर की हेल्प लेके उस बिल्डिंग के अंदर पहुंचते हैं, बॉम्ब्स लगाते हैं और फिर इनको पूरा दिल दहलाने वाला नज़ारा देखने को मिलता है कि इस प्रोजेक्ट की वजह से कितने नॉर्मल ह्यूमन बींग्स को यहाँ पर एक्सपेरिमेंट के लिए लाया गया था और इन ह्यूमंस को बचाया भी नहीं जा सकता। अब थिंकर बताता है कि एक बार अगर स्टारो ने कनेक्ट कर लिया किसी इंसान से तो फिर समझो कि वो मर गया, उसको बचाया जा ही नहीं सकता। और अब जाके इनको पूरी रियलिटी पता चलती है इस Project Starfish की। वही सबकी Corto Maltese के लोग नहीं है इसके पीछे, बल्कि खुद यूएस गवर्नमेंट है। और यूएस वालों ने suicide squad को यहाँ पर प्रोजेक्ट बंद करने के लिए नहीं भेजा था, बल्कि सारे सबूत मिटाने के लिए भेजा था कि किसी को पता ही ना चले कि इन सबके पीछे खुद यूएस गवर्नमेंट है। पूरी लैब उड़ा देंगे तो ना ही कोई प्रोजेक्ट बचेगा और ना ही कोई सबूत। तो अब इस बात से यहाँ पर शुरू हो जाता है सिविल वॉर, क्योंकि फ्लैग जो एक रिस्पेक्टेड सोल्जर होता है, इसके लिए ये बात बहुत दिल दुखाने वाली होती है, क्योंकि यूएस गवर्नमेंट के लिए ही काम करता है और उन्हीं लोगों ने ये पूरा भद्दा काम किया होता है। कितने मासूम लोगों की जान जारी होती है इस प्रोजेक्ट के चक्कर में। तो इस वजह से ये पूरा डेटा लीक करना चाहता है पब्लिक और प्रेस में। इसने पूरी हार्ड ड्राइव निकाल ली होती है ताकि पूरी दुनिया को इस यूएस गवर्नमेंट की Dark Reality पता चल पाए। लेकिन अदर साइड में होता है पीस मेकर। बताया था इसको पीस बिल्कुल पसंद नहीं है, इसके हिसाब से इनको वही करना चाहिए जैसा इनको ऑर्डर मिला है कि पूरी बिल्डिंग उड़ाओ और कोई भी सबूत ना बचे और फिर निकल लो यहाँ से। पीस मेकर को कैप्टन अमेरिका की तरह समझो, बस इसके अंदर से एक अच्छा ह्यूमन बीइंग निकाल दो तो फिर ये वही करेगा जो इसके देश और इसके लोगों के लिए हित में होगा। एक परफेक्ट सोल्जर बट एक अच्छा इंसान नहीं, कुछ भी करने को राजी। तो इसी वजह से फ्लैग और पीस मेकर इन दोनों के बीच में फाइट स्टार्ट हो जाती है और पीस मेकर लिटरली फ्लैग को जान से मार डालता है, उसका सीना चीर के। और इसके बाद रेड कैचर के पीछे भी भागता है क्योंकि वो हार्ड ड्राइव लेके भाग जाती है। बट उसको मारने से पहले Bloodsport आके फाइनली पीस मेकर को शूट कर देता है। सिर्फ पीस मेकर ही था जो यूएस गवर्नमेंट के ऑर्डर्स पर चलना चाह रहा था, बाकी पूरी टीम गवर्नमेंट के अगेंस्ट थी। और फिर यहाँ अपने पिंजरे से रिलीज हो जाता है कैंग the conqueror.
अबे यार, Staro the Conqueror. और हाँ, बताना भूल गया, बट ये पहले ही थिंकर को मार डालता है। तो अब शहर में तबाही मच जाती है और अगेन इनकी बॉस इनसे बोलती है कि अब सब वापस आ जाओ, क्योंकि इनका काम एक तरीके से हो गया होता है, मिशन सक्सेसफुल हो गया होता है, सारे रिकॉर्ड्स को डिस्ट्रॉय करके पूरी बिल्डिंग डिस्ट्रॉय हो जाती है। तो इसीलिए गवर्नमेंट इनको वापस आने के लिए बोलती है। उनको इससे मतलब नहीं होता है कि स्टारो पूरी सिटी बर्बाद कर रहा होता है, कितने लोग मर रहे होते हैं, लेकिन ये पूरी टीम्स ऑर्डर फॉलो नहीं करती, ये सिटी को बचाने के लिए निकल जाते हैं। और लास्ट में रैट कैचर 2 पूरे शहर के चूहों को इकट्ठा करके, साथ में Harley Quinn की थोड़ी हेल्प लेके और साथ में जेवलिन की भी भाले का यूज़ करके, इसको भी क्रेडिट देना चाहिए, ये सब लोग स्टारो को डिफीट कर देते हैं। चूहे उसके अंदर घुस के दिमाग के नशे ही खा जाते हैं। हालांकि अपना पोल्का डॉट्स मर जाता है, आरआईपी, और साथ में एक और बंदा मर जाता है मिल्टन, लेकिन याद नहीं आ रहा कि वो कौन था। तो लास्ट में पूरा मिशन सक्सेसफुल हो जाता है और Bloodsport के पास स्टिल वो सबूत होते हैं Dark Reality वाले, तो इस वजह से ये अपनी बॉस को ब्लैकमेल करता है और वो इसके ऑर्डर्स ना फॉलो करने की वजह से टीम को पनिश नहीं कर पाती। और साथ में Bloodsport उन सबूतों को पब्लिक में लीक ना करने के बदले अपनी और अपनी टीम की आज़ादी मांगता है। मतलब अब ये सबके सब फ्री होते हैं, जेल जाने की जरूरत नहीं इनको। और मूवी तो इस पॉइंट में खत्म हो जाती है, बट यहाँ आता है एंड क्रेडिट सीन, जिसमें हमें दिखाते हैं कि पीस मेकर फिलहाल मरा नहीं होता, उसका इलाज चल रहा होता है और होपफुली वो वापस अपने पैरों पर खड़ा हो जाएगा। और साथ में ये सीन एक और जगह डायरेक्ट कर रही है कि अभी एक टीवी सीरीज आने वाली है जिसका मेन हीरो यही होगा, पीस मेकर। शायद टीवी सीरीज का नाम भी यही है, क्योंकि काफ़ी अच्छा कैरेक्टर रहा है इस मूवी में, तो हम इसको आगे भी देखेंगे, मतलब इसकी स्टोरी कंटिन्यू होगी इसकी खुद की टीवी सीरीज पे। और हो सकता है कि हमें the suicide squad के भी कैरेक्टर्स देखने को मिल सकें, मे बी अगेन Bloodsport को देखने को मिले, क्योंकि ये भी एक मेन कैरेक्टर था और पीस मेकर से थोड़ा इसका लफड़ा भी हो गया था। और साथ में एक और क्रेडिट सीन था जिसमें वो वीजल याद होगा जिसको ये लोग वेयरवुल्फ बोल रहे थे, तो वो भी मरा नहीं था, वो सर्वाइव कर गया था। तो अब अगर ये DC वालों की तरफ से कोई जोक नहीं है तो शायद उस सीन को हमें दिखाने का कोई मतलब होगा, मे बी हमें ये आगे पीस मेकर वाली टीवी सीरीज में देखने को मिल सकता है। और सबको पता है कि ये मूवी 2016 वाले suicide squad से काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, तो अब आगे की स्टोरी के लिए होप्स और एक्साइटमेंट बहुत बढ़ जाती है। खैर, ये वीडियो एंड होती है। मूवी और वीडियो को लेकर अपने थॉट्स मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और लाइक तो ज़रूर कर देना, और अगर हो सके तो लव्ड वंस को शेयर भी कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned and bye bye.